कालिका देवी के प्रसन्न होने का यंत्र। अगर आप माँ काली के उपासक हैं तो आप इस यंत्र की सहायता से माँ काली को प्रसन्न कर सकते हैं जल्दी। अगर आप उनकी आराधना करते हैं, उनके दर्शनों के अभिलाषी है, तो आप सर्वप्रथम माँ काली की मूर्ति के सामने सोमवार के दिन उनकी पूजन करें और संभव हो तो किसी अमावस्या के दिन, वो सबसे बेस्ट होगा। उनकी पूजन करें, उनकी आराधना करें और उनके समक्ष आप कनेर की कलम से और अष्टगंध की शाही से भोजपत्र पर यह यंत्र बनाएं और माता रानी से प्रार्थना करें कि हे माता रानी, आप प्रसन्न होए और मेरी मुराद पूरी करें। उसके पश्चात आप माँ काली का आह्वान करते हुए उनके मूल मंत्र ओम क्रीम नमः की कम से कम दस माला जप करें। संभव हो तो ज़्यादा करें तो अति उत्तम रहेगा, क्योंकि छोट क्योंकि छोटा सा मंत्र है। और साथ ही साथ नरवाण मंत्र ओम एम ह्रीम क्लीम चामुंडा विच्चे की एक माला, यह आवश्यक है एक माला और इससे इस यंत्र में शक्ति भर जाएगी और माँ काली प्रसन्न होंगी। इस यंत्र को धारण करें और फिर रोज आप ओम क्रीम नमः की कम से कम एक माला करते रहे और दस माला करेंगे तो अति उत्तम है। दस माला करने में आपको दस से बारह मिनट लगेंगे। स्नान करने के पश्चात आप ओम क्रीम नमः ओम क्रीम नमः की दस माला करें। और पहले दिन जब आपने यह यंत्र बनाया था, मंत्र जाप के बाद आप एक कपूर ले और कपूर पे दो लौंग रख करके जला दे, अर्थात वो माता काली, माँ कालिका को अर्पित करे। और हर दिन जाप के बाद आप ऐसे ही एक कपूर लेवे और उस पर दो लौंग रख के जला दिया करें। आप देखेंगे कि माँ काली बड़ी शीघ्र प्रसन्न हो जाएंगी। ये विधान आपको इकतालीस दिन करना है, कम से कम इकतालीस दिन। वैसे आप निरंतर करते रहे, रोज कम कम से कम एक माला ओम क्रीम नमः की जाप करें और दस माला करें तो अति उत्तम रहेगा। और उसके बाद कपूर पे दो लौंग रख के जला देना है। और इस भोजपत्र जो आपने अपने शरीर पे ताबीज के रूप में अपने गले में या भुजा में बांधा था, इसमें भी शक्ति भरती रहेगी। कई लोगों को तो एक हफ्ते में भी माँ काली का पसंद हो जाती है, उनको सपने में भी दर्शन हुए कई लोगों को, और कई लोगों को थोड़ा समय लगता है। लेकिन हाँ, इसका लाभ ये होता है कि आपके जीवन की हर समस्या दूर हो जाती है और माँ काली के आशीर्वाद से आप हर क्षेत्र में सफल हो जाते हैं।
आपके जीवन की हर बाधाएँ दूर करने की क्षमता है माँ काली में। इसलिए आप माँ काली के उपासक हैं या उनकी साधना करना चाहते हैं, उन्हें प्रसन्न करना चाहते हैं, तो इस यंत्र का निर्माण करके आप उनकी साधना करें, आपको शीघ्र सफलता मिलेगी। जय माँ काली।